नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख, प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश के खबरों पर। भाजपा नेता की कार का नंबर और स्टिकर लगाए पकड़ा गया युवक। जस्ट कार में भाजपा नेता अमित वाजपेयी की गाड़ी की नंबर प्लेट लगाकर घूम रहा था, साथ ही कार का दुरुपयोग कर रहा था। भाजपा नेता की शिकायत के बाद बर्रा पुलिस ने अमित गुप्ता नाम के जालसाज को पकड़ा है। पकड़ी गई फोर व्हीलर में दूसरी गाड़ी की नंबर प्लेट भी पाई गई। बर्रा पुलिस ने युवक समेत कार को कब्जे में लिया और थाने में जांच शुरू की गई है। कानपुर से बीसीएन न्यूज के लिए विवेक मिश्रा की रिपोर्ट। यूपी के बुलंदशहर में जीतगढ़ी का मामला अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि क्षेत्र के नया गांव में भी मिस इंडिया ब्रांड की शराब का जखीरा मिलने से हड़कंप मच गया है। सूचना मिलते ही एसडीएम सीओ पहुंचे मौके पर। पुलिस प्रशासन की टीम ने अवैध शराब को जब्त कर इलाके में लाउडस्पीकर से मुनादी कराना जांच शुरू कर दी है। खुद एसडीएम के हाथ में लाउडस्पीकर थामे लोगों से जहरीली शराब को नहीं पीने की अपील करते दिखाई दिए। सिकंदराबाद कोतवाली क्षेत्र के गांव जीतगढ़ में कल से अब तक जहरीली शराब के सेवन से छह लोगों की मौत हो चुकी है। जीतगढ़ी का सदमा अभी लोगों का कम नहीं हुआ था कि क्षेत्र के नायगांव में खेतों में जहरीली शराब का जखीरा मिलने से हड़कंप मच गया। खेतों में चार बोरों में मिली लगभग 700 शराब के पौवे मिस इंडिया ब्रांड के बताए जा रहे हैं। वहीं जैसे ही ग्रामीणों ने खेतों में भारी मात्रा में शराब पड़ी देखी तो पुलिस प्रशासन को इसकी सूचना दी। खबर मिलते ही मौके पर पहुंची एसडीएम ने प्रिंस इंडिया ब्रांड की शराब को जब्त किया है। साथ ही मुनादी करवाकर लोगों से जहरीली शराब नहीं पीने की अपील भी की गई ताकि किसी भी अनहोनी से बचा जा सके। बीसीएन न्यूज के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भूटानी की रिपोर्ट। मथुरा के एक दरोगा ने अपने ही साथी दरोगा के मुंह पर शराब के नशे में थप्पड़ जड़ दिया है। प्रवीण कुमार नामक दरोगा ने नशे की हालत में अपने ही साथी दरोगा के साथ मारपीट की है। मारपीट करते हुए का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल है। मामला मथुरा के सिटी मजिस्ट्रेट ऑफिस के सामने का है। फिलहाल आरोपी दरोगा को पुलिस ने कस्टडी में लिया। वहीं एसएसपी तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करते हुए नशेड़ी दरोगा को निलंबित किया। बीसीएन न्यूज के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। फिरोजाबाद नगर विधायक मनीष असीजा के प्रयासों से उत्तर प्रदेश भवन एवं सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड द्वारा साइकिल वितरण एवं अन्य हितलाभ वितरण कार्यक्रम का आयोजन शहर के पीडी जैन इंटर कॉलेज मैदान में किया गया। कार्यक्रम में नगर विधायक मनीष असीजा के साथ डीएम चंद्र विजय सिंह, सीडीओ चर्चित गौर सहित अन्य कई प्रशासनिक अधिकारी की मौजूदगी रही। इस दौरान डीएम चंद्र विजय सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि उत्तर प्रदेश भवन एवं सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड द्वारा विभिन्न योजनाओं के लाभार्थियों को बुलाया गया था। उन्हें अलग-अलग योजनाओं में जनप्रतिनिधियों की उपस्थिति में लाभान्वित किया गया है। उनको प्रमाण पत्र व उनकी बच्चियों को साइकिल वितरण किया गया।
सभी लाभार्थी जिसमें चिकित्सा सुविधा, स्कॉलर स्कीम, मातृत्व योजना जिसमें बच्चों के जन्म पर धनराशि भी मिलती है या दी जा रही है। कुल मिलाकर दो करोड़ अठहत्तर हजार की धनराशि का लाभ सभी श्रमिकों को दिया जा रहा है। पाँच हजार से ज्यादा श्रमिक जिन्हें लाभान्वित किया जा चुका है। इस तरह के कार्यक्रम हम लोग आगे आकर भी करते रहेंगे। ज्यादा से ज्यादा श्रमिकों का इस स्कीम के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन होकर उसके बारे में भी बताया गया है। वहीं नगर विधायक मनीष असीजा ने भी कार्यक्रम को लेकर विस्तृत जानकारी दी। फिरोजाबाद से बीसीएन न्यूज के लिए रिहान अली की रिपोर्ट। फिरोजाबाद के टुंडला में ऑपरेशन चक्रव्यूह के तहत थाना नगला सिंघी ने पुलिस के खनन माफियों के खिलाफ चलाया अभियान। देर रात चेकिंग के दौरान अवैध खनन में लगे मिट्टी से भरे दो ट्रैक्टरों को पुलिस ने चालक सहित पकड़ा है। पुलिस ने अवैध खनन में लगे बिना नंबरों के दोनों ट्रैक्टरों को कब्जे में लिया है, साथ ही उन्हें सीज किया गया। थाना नगला सिंघी पुलिस ने गांव पिपरिया के पास से दोनों ट्रैक्टरों को पकड़ा है।
थाना क्षेत्र नंगला सिंघी के गांव पिपरिया में मिट्टी का अवैध खनन करते हुए थाना पुलिस द्वारा दो ट्रैक्टर ट्राली को मैं मिट्टी के पकड़ा गया है। इस संबंध में खनन अधिकारी को रिपोर्ट प्रेषित कर दोनों ट्रैक्टर ट्राली को एमवी एक्ट में सीज किया गया है। पुलिस द्वारा विधिक कार्रवाई की जा रही है।
बीसीएन न्यूज के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। जनपद मैनपुरी के घिरोर थाना क्षेत्र में उस समय चीख पुकार मच गई जब तेज रफ्तार बस और कार की जोरदार भिड़ंत हुई। भिड़ंत इतनी जोरदार थी कि उसकी आवाज सुन आसपास के ग्रामीणों की भीड़ बचाव के लिए दौड़ पड़ी। सूचना पाकर मौके पर थाना प्रभारी समेत एसडीएम घिरोर भी मौके पर पहुंच गए। घायलों को बाहर निकाल कर उपचार के लिए भेज दिया गया। बताते चले कि पूरा मामला जनपद मैनपुरी थाना घिरोर क्षेत्र का है, जहां घिरोर कुरावली मार्ग स्थित गांव नगला केहरी के समीप बस और कार में जोरदार भिड़ंत हो गई, जिससे बस खाई में जा गिरी। भिड़ंत इतनी भयंकर थी कि आवाज सुन आसपास लोग तथा गांव वाले बचाने के लिए दौड़ पड़े। घटना की सूचना पाते ही थाना प्रभारी पहलवान सिंह, उप जिलाधिकारी अनिल कुमार कटिहार मौके पर पहुंच गए। प्राप्त जानकारी के अनुसार बस में कुल 40 सवारियां सवार थी, जिसमें 7 सवारियां घायल हो गई है। थाना प्रभारी पहलवान सिंह द्वारा बताया गया कि बस में सवार रमाकांति पत्नी हरिदास निवासी मेवनी जिला फिरोजाबाद, हुंडीलाल पुत्र रेवती सिंह निवासी थोरबा थाना औंछा जनपद मैनपुरी, रेवती पुत्र जवाहर सिंह निवासी ग्राम तिलियानी थाना कुरावली जनपद मैनपुरी, कुलदीप पुत्र विजयराम निवासी नगला बेसन नवा खेड़ा मैनपुरी को मामूली चोटें आई है, जिन्हें उपचार के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र घिरोर भेज दिया गया, जहां पर उनका उपचार किया जा रहा है। बीसीएन न्यूज के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। तो आज के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।